तो वेलकम दोस्तों दोस्तों स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि जिन लोगों ने बीए में हिंदी रखा है और उनका core paper ट्वेल्व का एग्ज़ाम है, यानी कि semester 5 में जब आप हिंदी का दूसरा पेपर देंगे उससे ही core paper ट्वेल्व कहा जाता है, core paper बारह, Hindi Honours core paper बारह semester 5 में किस तरह आपको एग्जाम में पूछा जाएगा, आइए देखते हैं। तो ये देखिए 2020 में यह पेपर जो है एग्ज़ाम लिया जा चुका है। Full Marks और समय आपको उसी की तरह मिलेंगे। 80 नंबर का एग्ज़ाम होगा, तीन घंटे समय दिए जाएंगे। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि निर्देश अनुसार सभी खंडों के उत्तर दें, answer from all the groups as directed. और यहाँ पे आपको साइड में मार्क्स दिए गए हैं, नंबर दिए गए हैं कि किस प्रश्न का उत्तर कितने मार्क्स में देना है। तो बोला जा रहा है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दें। दो प्रश्न का उत्तर देना है। एक प्रश्न आपका 20 नंबर का है, दो प्रश्न बनाएंगे 40 नंबर मिलेंगे, लेकिन 40 नंबर मिलते नहीं हैं, ठीक ना, चाहे आप कितना भी एड़ी चीटी मतलब एड़ी चोटी का जोर लगा लें। तो यहाँ पे है पहला क्वेश्चन, शब्द शक्ति पर प्रकाश डालते हुए व्यंजना शब्द शक्ति को सोदाहरण स्पष्ट करें। काव्य की आत्मा पर विभिन्न काव्य शास्त्रियों के विचारों का संक्षिप्त परिचय दें। ग नंबर है काव्यात्मा पर आचार्य सम्मट के विचारों की व्याख्या करें। काव्यात्मा पर आचार्य सम्मट के विचारों की व्याख्या करें। और घ नंबर है काव्य में साधारणीकरण, साधारणीकरण से क्या तात्पर्य है, सोदाहरण यानी कि उदाहरण सहित स्पष्ट करें। तो इन चार प्रश्नों में से किसी दो का उत्तर देना है। एक प्रश्न आपका 20 मार्क्स का है, दो प्रश्न बनाने हैं, 40 मार्क्स मिलेंगे। अब आता है ग्रुप बी। ग्रुप बी आपका जो है 20 मार्क्स का है, उधर 40 और इधर 20, 60 हो गया। और ग्रुप सी होगा आपका 20 मार्क्स का, टोटल हो जाएंगे 80 मार्क्स। ग्रुप बी में क्या बोल रहा है कि किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं। एक प्रश्न आपका 10 मार्क्स का है, 10 नंबर का, दो प्रश्न बनाएंगे 20 नंबर मिलेगा। ठीक दोस्तों, अब आइए देखते हैं कि प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। पहला प्रश्न है छंद किसे कहते हैं, दोहा तथा चौपाई की परिभाषा उदाहरण सहित प्रस्तुत करें। ख नंबर क्वेश्चन है सोरठा और रोला, सोरठा और रोला को सोदाहरण यानी कि उदाहरण, सोदाहरण जब भी लिखा जाए यानी कि उदाहरण सहित प्रस्तुत करते हुए काव्य में इसके महत्व पर संक्षिप्त प्रकाश डालना है। ग नंबर काव्य में अलंकार का क्या स्थान है, निरूपण करना है। और आपका घ नंबर है काव्य के गुण दोष, सॉरी, जमाई ले रहे थे, थोड़ा नींद आ रहा है। काव्य के गुण दोष का संक्षिप्त परिचय दें। लेकिन क्या करें, नींद तो नींद है, आपको काम तो करना पड़ेगा, चाहे नींद आए चाहे जो भी हो। ग्रुप सी, यहाँ पे आपको किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं। एक प्रश्न दस मार्क्स का है, बीस प्रश्न, जिस प्रश्न में मैं अंतिम में बताऊंगा कि किसका उत्तर कितने शब्दों में देना है। ग्रुप सी बोल रहा है कि आपके पाँच अंक के दो क्वेश्चन बनाने हैं। निम्नलिखित में से किन्हीं दो अलंकारों का सोदाहरण स्पष्ट करें। एक सोदाहरण स्पष्ट करेंगे तो पाँच नंबर मिलेंगे, दो करना है आपको दस नंबर मिलेंगे। ठीक, अब आगे देखते हैं। तो इसमें है, पहला है श्लेष, दूसरा है अतिशयोक्ति, तीसरा है यमक, चौथा है उपमा। इनमें से किसी दो पर ही आपको लिखने हैं। और चौथा क्वेश्चन है दोस्तों, ये ये पाँच मार्क्स का यहाँ पर भी है। निम्नलिखित पद्यांशों निम्नलिखित पद्यांशों में प्रयुक्त अलंकारों की परिभाषा सहित उल्लेख करना है। दो आपको बनाने हैं, पाँच पाँच मार्क्स के दो हैं, दस नंबर मिलेंगे। पहला है मुदित, तो पहला है मुदित महीपति मंदिर आए, सेवक सचिव सुमंत पठाए। ठीक, ख नंबर है रहीमन पानी रखिए, रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे, मोती मानुस चून। तो ये दोनों को बताया गया है कि आपको अलंकारों की परिभाषा सहित उल्लेख करना है। यहाँ पे आपके टेन मार्क्स मिलेंगे। टोटल हमारे अस्सी मार्क्स हो जाते हैं दोस्तों। तो इस प्रकार आपने देखा कि किस प्रकार प्रश्न पूछा जाता है semester 5 का core paper 12 में। तो आगे हम आपको फिर नेक्स्ट वीडियो देंगे। और अगर आपको किसी भी सेमेस्टर का कोई भी सब्जेक्ट देखना हो तो आप हमारे प्लेलिस्ट पे जाइए, वीडियो के चैनल पे घुस जाइए, सारे के सारे जितने भी हैं वो मिल जाएंगे। वो गाना का आ गया, सारे के सारे <laughs> कसम है, क्या क्या गाना है ना, याद आ जाता है। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो को कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट में कर सकते हैं, और वीडियो को प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, धन्यवाद। आपका एग्ज़ाम अच्छा जाए ये हम प्रे करते हैं गॉड से।